झारखंड राज्य सहकारी बैंक कर्मचारी संघ के द्वारा आज देखिए मुख्यालय के भीतर जो है प्रदर्शन हो रहा है, धरना चल रहा है। आज चौथा दिन है। गलत तरीके से ट्रांसफ़र, बिना नियम के ट्रांसफ़र का ये सभी विरोध कर रहे हैं। आप ये देखिए तमाम लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं। शहीद चौक स्थित जो है ये कार्यालय है, राज्य का मुख्यालय है और इनसे ही जानेंगे कि आखिर क्या मजबूरी हुई जो धरने पर बैठना पड़ा है काम काज छोड़ करके। आ, क्यों ऐसी मजबूरी हुई कि आपको अपना काम छोड़ करके धरने पर बैठना?
जी, बताना चाहेंगे कि विगत 31 जुलाई को हमारे बैंक प्रबंधन द्वारा, मुख्य कार्यपालक पदाधिकारी द्वारा 75 कर्मियों को अवैध तरीके से स्थानांतरण कर दिया गया, जबकि क्लर्क संवर्ग के कर्मी जिनका स्थानांतरण एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में नहीं होना चाहिए, लेकिन उनका स्थानांतरण कर दिया गया। मैं बताना चाहूंगा इसके पीछे बहुत बड़ा राज है। राज क्या है कि जो कर्मी जो यहाँ पे व्याप्त भ्रष्टाचार है उसका उजागर कर रहे थे, अपने कार्यों का निष्पादन कर रहे थे, तो उनको इस बात का दुख हुआ कि उनके द्वारा किए गए गलत कार्यों को कौन उजागर कर रहा है, और वो आनन फानन में बिना पॉलिसी का हमारे संघ के द्वारा समय समय पे उनको ज्ञापन दिया गया कि प्रबंधन द्वारा कभी भी पॉलिसी अडॉप्ट करने के बाद ही स्थानांतरण किया जाए, हम लोग उसमें यूनियन सहयोग करेगी, लेकिन उन्होंने हमारे द्वारा दिए गए पॉलिसी को भी दरकिनार कर दिया। हमने कहा आप इसको एक बार देख लीजिए, विचार कर लीजिए, लीगल वेटिंग करा लीजिए और उसके बाद इस प्रकार कीजिए, लेकिन नहीं, उनकी मंशा बिल्कुल साफ थी कि अपने जो भ्रष्टाचार उन्होंने किया है उसको दबाना है, कर्मचारियों को सताना है और उनको प्रताड़ित करने के ध्येय से, मंशा से उनको एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र भेज देना है। मैं पूछना चाहता हूं प्रबंधन से कि आज बैंक जो कार्य प्रभावित हो रहा है, करोड़ों का लेन देन इससे प्रभावित हो रहा है, उसके जिम्मेवार कौन होंगे? और मैं राज्य के मुखिया माननीय मुख्यमंत्री महोदय से भी मैं अनुरोध करता हूं कि इस मामले पर अविलंब हस्तक्षेप किया जाए, क्योंकि झारखंड राज्य का एकमात्र बड़ा संस्था जो वित्तीय संस्था है, जो अपनी झारखंड सरकार की संस्था है, वो आज डिरेल हो चुकी है। ये जो तुगलकी फरमान निकाला गया है, ये जो भ्रष्ट प्रबंधन यहाँ पे है, उसके द्वारा इस संस्था को डिरेल किया जा रहा है, जिससे हम लोग यहाँ के सुदूरवर्ती जो ग्रामीणों को जो सेवा दे पा रहे थे, आज वो बाधित हो गया है। हमारा आज राज्य इससे बहुत प्रभावित हो रहा है। मैं समझता हूं कि इस पर वरीय पदाधिकारियों को भी और माननीय मुख्यमंत्री को अवश्य इस पर हस्तक्षेप करना चाहिए और कार्रवाई करना चाहिए।
इस विषय में प्रबंधन से कोई बातचीत हुई? आप लोग मिलने का कोशिश किए?
हमें एक बार बुलावा आया, हम लोग गए, हमारा एक प्रतिनिधिमंडल, उन्होंने पांच लोगों का बुलाया।
हमने जब वार्ता की उनसे, हमने कहा कि एक भी आप वैलिड रीजन, तार्किक आप कारण बता दीजिए कि आपने ऐसा स्थानांतरण क्यों किया। आपको ताजुब होगा कि हमारे मुख्य कार्यपालक पदाधिकारी जिनके हस्ताक्षर से ये निकला है, उनको मालूम नहीं है कि कितने लोगों का स्थानांतरण हुआ है, और मालूम है तो किसका किसका स्थानांतरण किया गया है। ये साफ है कि ये लिस्ट उनके द्वारा तैयार नहीं किया गया है। बैंक के बाहरी तत्व जो बैंक को लूटना चाहते हैं, जो लूट खसोट का अड्डा बनाना चाहते हैं, उनके द्वारा बनाया गया है। जब हमने उनको अपने तर्क, तर्क से, हमें अपने लॉजिक से उनको हमने सारा चीज बताया कि ये अवैध है, गलत है, उन्होंने स्वीकार किया। उन्होंने स्वीकार किया। आपके कोतवाली थाना के एक, मैं कहता हूं पदाधिकारी के सामने वार्ता हुई कि किसी प्रकार का कोई इसमें ऐसा ना हो, पूरे ही अहिंसा तरीके से वार्ता हुई, उसने स्वीकारा और उन्होंने कहा कि मैं कल आपको, मैं फिर पुनः आपको इस पर जवाब दूंगा। लेकिन कल से फिर नाराज हो गए और फिर से अपने आका के आदेश पर ऐसा ऐसा आदेश निकाल रहे हैं जिससे हमारे पूरे कर्मचारियों का मनोबल को तोड़ने का प्रयास कर रहे हैं, उनका वेतन आदि रोकने की बात कहते हैं। मैं पूछता हूं, क्या किसी का जीवन भत्ता रोकने का अधिकार दिया गया है इनको? मैं मुख्य कार्यपालक पदाधिकारी को चेतावनी देता हूं कि यदि इस पर उन्होंने अविलंब ऐसे पत्र को वापस नहीं लिया, हम लोग अविलंब हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटा सकते हैं और इनको ईंट से ईंट बजाकर इनको हम लोग बताएंगे कि सत्य की जीत होती है। आप गलत कार्य करके इस झारखंड की धरती पर, इस बिरसा की धरती पर आप टिक नहीं सकते।
पन्ना जी, क्यों आंदोलन करना पड़ा? आश्वासन कुछ नहीं मिला।
देखिए, लगातार यहाँ जो भ्रष्ट तंत्र काम कर रहा है, खासकर अभी मेरे महासचिव ने बताया भी कि बाहरी तत्व लिप्त है। बाहरी तत्व कहने का मतलब है कि बाहर के लोग के इशारे पे बैंक का संचालन हो रहा है। यहाँ के जो सीईओ है ये डमी मात्र बन के रह गए हैं। हम लोग का मैटर में डिस्कस हुआ, बात हुआ, सकारात्मक बात हुई, ये मानने को तैयार भी हो गए, कहीं ना कहीं की लिस्ट उन्होंने नहीं बनाया है। अब बाहरी तत्व के द्वारा घर में बैठ के ट्रांसफर पोस्टिंग का लिस्ट बनाया जाता है, इसके पीछे का मंशा ये है क्योंकि हम लोग लगातार आंदोलन करते रहते हैं, गलत मंशा जो रखते हैं इनके खिलाफ आवाज़ बुलंद करते रहते हैं, इसलिए टारगेट करके एक लिस्ट तैयार किया गया। ऐसे लोगों को जो Ranchi के इसको संथाल भेज दिया गया, जो संथाल के लोगों को यहाँ भेज दिया गया, क्योंकि बैंक का जो फिगर है ये Ranchi खूंटी cooperative bank था, अलग था, दुमका बैंक था, गुमला सिमडेगा बैंक था, अलग अलग बैंकों को मिला के झारखंड राज्य सहकारी बैंक बनाया गया था, ताकि हर क्षेत्र के लोगों का अपना तरीका होता है। संथाल के रहने वाले ट्राइब्स के बीच में बैंक है और यहाँ के लोग संथाल आदिवासी बेल्ट में काम करने जाएंगे तो कहीं ना कहीं एक भाषा का समस्या उत्पन्न होगा। इसको देख के अलग अलग तरीके से बैंक रीजन बैंक बैंक बनाया गया था। लेकिन ये लोग ये भी ताक में नहीं रखे, नियम कानून को ताक में बिना पॉलिसी के नियम बना के दूर भेजने का काम किए, मानसिक रूप से कष्ट देने का काम किए ताकि लोग डरे सहमे। अब देखिए, कल एक लेटर आता है, आदेश आता है आप लॉगिन बंद कर दिया जाता है। लॉगिन का मतलब होता है आप काम कर रहे हैं, वहाँ आपका अंगूठा लायक काम करना है, मतलब आप काम करने लायक नहीं है, आपको हटा दिया गया है। जब लोग हटते नहीं है तो वेतन बंद करने का धमकी दिया जाता है और आदेश निकाल दिया जाता है ताकि लोग डर जाए। मैं बताना चाहूँगा, वेतन बंद कर दीजिए, एक साल वेतन मत दीजिए, तब भी हम लोग ऐसा आदमी गलत के साथ नहीं रहेगा, आंदोलन करते रहेगा। और लगातार आंदोलन का यह चौथा दिन है। आज लोग काला दिवस मना रहे हैं, ये बताने का प्रयास कर रहे हैं कि जो हमारे जो सीईओ है, डमी मात्र के सीईओ है, बोलते कुछ है करते कुछ है, उनको झारखंड का कोई ज्ञान नहीं है। मैंने बताया कि झारखंड का निर्माण यहाँ के आदिवासी मूलवासी लोग कितना मेहनत से किए हैं। आप उत्तराखंड से आए होंगे, आपको जानकारी नहीं है, उनको झारखंड के 24 जिला के बारे में जानकारी नहीं है, उनको मैप का जानकारी नहीं है, Ranchi से गोड्डा का दूरी क्या है ये भी मालूम नहीं है, पाकुड़ कहाँ है ये भी मालूम नहीं है। जो व्यक्ति को झारखंड का भौगोलिक स्थिति का जानकारी नहीं है, व्यक्ति ट्रांसफर किसी और के द्वारा किया जाता है, आग बंद करके साइन कर देते हैं। ऐसे अधिकारियों को झारखंड में जरूरत नहीं है। राज्य का निर्माण, देखिए विकल्प यही है कि तत्काल इस आवेदन या आदेश को रद्द किया जाए।
क्या बचता है, विकल्प क्या बचता है?
रद्द करने के बाद तीन हम लोग मांग रखे हैं। पहला, एक ट्रांसफर पॉलिसी, कहीं भी नीति बनाने के लिए एक पॉलिसी होता है, आप बैंक में एक ट्रांसफर पॉलिसी बनाइए। दूसरा मैंने बात रखा है कि इंटर रीजन, क्योंकि ये झारखंड कैडर का अधिकारी नहीं है, मैं सीओ बीडीओ डीएसपी रहता तो मुझे भेज दिए पाकुड़, कहीं भी जाने को तैयार है, लेकिन एक छोटे वर्ग के जो कर्मी हैं उनको आप यहाँ से 300 किलोमीटर दूर भेज दीजिएगा, कहीं ना कहीं दिक्कत है। इस पॉलिसी का निर्माण करके इंटर रीजन ट्रांसफर को लाया जाए। और तीसरा पॉइंट रखा गया कि शहरी और ग्रामीण बेल्ट का जो वेतनमान अलग अलग है, इसको समान किया जाए। ये तीनों पॉलिसी को ला के आप ट्रांसफर करिए, कोई इशू नहीं जी।
अभी तक, अभी तक पॉलिसी नहीं बनी है।
बिना पॉलिसी का बैंक चल रहा है। आप घर में भी जाइएगा, अब रेस्टोरेंट गए खाने के लिए तो वहाँ मेनू कार्ड होता है, वहाँ भी बना हुआ है भाई क्या खाना है। एक रेस्टोरेंट का पॉलिसी कार्ड पॉलिसी होता है, हर जगह का एक पॉलिसी होता है। आप शादी करने जाइए तो शादी का कार्ड छपता है, फिर शादी होता है। यहाँ तो स्थिति ऐसा है कि बिना नियम कानून के ताक पर आज का बैंक चल रहा है। दुख होता है कि बाहर के अधिकारी बैंक चला रहे हैं। हम चाहेंगे आदरणीय माननीय मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी से भी इस अविलंब संज्ञान लेकर तत्काल ऐसे आदेश को रद्द करने का काम करें, ताकि बाहरी तत्व जो मनसा रखते हैं झारखंड राज्य को बर्बाद करने के लिए, क्योंकि राज्य का निर्माण के लिए जिस उद्देश्य से किया गया था, युवाओं को रोजगार, यहाँ झारखंड के लोगों को नौकरी, यहाँ के लोगों को काम, इसको कहीं ना कहीं झारखंड सहकारी बैंक के अधिकारी बर्बाद करने का काम कर रहे हैं।
इनकी मांगों में के समर्थन में आप यहाँ पर आए हैं।
मैं सत्यनारायण सिंह, भारतीय मजदूर संघ झारखंड प्रदेश अध्यक्ष। झारखंड प्रदेश के अंदर भारतीय मजदूर संघ का लगभग 126 से 30-32 यूनियन है। उसमें एक महत्वपूर्ण संगठन ये झारखंड सहकारी बैंक भी, कोऑपरेटिव स्टेट cooperative bank भी है, जो कि हमारे यहाँ से एफिलिएटेड है भारतीय मजदूर संघ से और रजिस्टर्ड ट्रेड यूनियन है। इसके नाते ये जो सबसे पहले दे, देश में, पूरे देश से लेकर के राज्य में कर्मचारियों का, चाहे सोसाइटी हो एक्ट के तहत हो, चाहे राज्य कर्म, कर्मचारी हो, चाहे प्रशासनिक अधिकारी हो, सबों का एक ट्रांसफर स्थानांतरण नीति होती है, ट्रांसफर पॉलिसी होती है। तो सबसे पहले तो इस कोऑपरेटिव बैंक में हम प्रदेश के तरफ से यही करेंगे, कहेंगे, और खास करके झारखंड के मुख्यमंत्री और सहकारिता विभाग के जो मंत्री हैं राज्य के, उनका ध्यान आकृष्ट करते हुए सचिव जो हैं झारखंड राज्य सहकारिता विभाग के, उनका भी हम प्रदेश के तरफ से ध्यान आकृष्ट करना चाहते हैं कि अपनी यहाँ पर जो गड़बड़ी हैं, घोटाले हैं, उसको दबाने के लिए, उसको छुपाने के लिए ये प्रबंधन यहाँ के जो कोऑपरेटिव बैंक के अधिकारी हैं, सीईओ हैं या जो भी चार्ज में हैं, वो अपनी गलतियां को, भ्रष्टाचार को छुपाने के लिए इन कर्मचारियों का बिना स्थानांतरण नीति का ट्रांसफर किए हैं, जिसको भारतीय मजदूर संघ झारखंड प्रदेश स्पष्ट मानती है कि ये गलत हुआ है, बिल्कुल गलत हुआ है, अन्याय हुआ है इन कर्मचारियों के साथ। इसलिए अविलंब मांग करती है कि इसको, इसके स्थानांतरण को रद्द किया जाए। मुख्यमंत्री का भी आकृष्ट करते हुए और इनके जो अध्यक्षा हैं चेयरमैन विभा सिंह जी को भी हम आपके माध्यम से, पत्रकार के माध्यम से, मीडिया के माध्यम से, इलेक्ट्रॉनिक प्रिंट मीडिया के माध्यम से उनका ध्यान आकृष्ट करना चाहते हैं कि कहीं इस कोऑपरेटिव बैंक में विस्फोट न हो जाए, उस विस्फोट को अविलंब रोकने के लिए इन कर्मचारियों का स्थानांतरण अविलंब रद्द करें और हमारे ट्रेड यूनियन के साथ बैठ करके आप सौहार्दपूर्ण वातावरण में अपनी पॉलिसी तय करें। और अगर हमारा कर्मचारी भी, हमारे यूनियन का भी कहीं अगर उस नीति के तहत, स्थानांतरण नीति के तहत हम उसका विरोध नहीं करेंगे, अगर स्थानांतरण नीति के तहत स्थानांतरण होता है तो। इन्हीं शब्दों के साथ आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
तो बिल्कुल आपने सुना, इनकी जो मांगे हैं वो प्रबंधन तक पहुंचे। हम भी ये कोशिश करेंगे और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन भी इसमें दखल दे, नहीं तो आखिरी जो इनके पास उपाय है वो हाईकोर्ट बचता है, वहाँ हाईकोर्ट के शरण में जाकर इनको राहत मिल सकती है। अपने सहयोगी नीतीश के साथ मदन सिंह, न्यूज़ बाइस्कोप, Ranchi.